इसका एवरेज पैकेज क्या जाता है, तो अराउंड एवरेज पैकेज 25 लाख के आसपास का जाता है, अराउंड। इतना ज्यादा मैसिव डिफरेंस है। मैथमेटिकल एंड कंप्यूटर इंजीनियरिंग ये सबसे नंबर वन ब्रांच है। क्यों नंबर वन बोल रहा हूं? देखो आज के डेट में, आज के डेट में एक बात समझो, इसमें होता क्या है, मैथमेटिकल कंप्यूटर इंजीनियरिंग में combination of mathematics and computer science पढ़ाया जाता है। ये rare of the rarest combination है। क्यों rare of the rarest combination है, समझो इस बात को। Mathematics and computing में computer science तो लोग पढ़ लेते हैं, लोगों को इंटरेस्ट भी होता है, बट mathematics जनरली लोगों को इंटरेस्ट नहीं होता है, तो वो मैथ्स नहीं पढ़ते हैं। अब computer science इंजीनियर जो बच्चा होता है वो कंप्यूटिंग स्किल्स तो जानता है, लेकिन वो जब कोड लिखता है ना तो उसमें वो mathematics के फॉर्मूले नहीं डाल पाता, because वो mathematics उसका कमजोर रहता है। इसके कारण से होता क्या है कि जो बड़े बड़े बेहतरीन प्रोग्रामिंग्स लिखे जा सकते हैं, कोड लिखे जा सकते हैं, जिससे कि लाखों करोड़ों रुपए कमाए जा सकते हैं, वो कोड वो बच्चा कभी लिख ही नहीं पाता है, क्योंकि उसको mathematics नहीं आता है। और इसके विपरीत कोई ऐसा बच्चा जिसको mathematics बहुत अच्छा लगता है, वो जनरली computer science की तरफ जाता ही नहीं है, क्योंकि उसको लगता है यार मैं मैथ सॉल्व करूंगा बैठ के, कोडिंग कौन करेगा। तो इसीलिए ये बहुत rare of the rarest combination बन जाता है। अब होता क्या है कि इसमें आज की डेट में कुछ ऐसे ऐसे फील्ड्स को जन्म दिया है, कुछ ऐसे ऐसे फील्ड में इसकी यूजेबिलिटी दिखाई है कि आम इंसान आज से पहले वो कभी सोच भी नहीं सकता था। तो आज के पहले आज के पहले आपको बता दूं, कंप्यूटर इंजीनियर विथ mathematics वाला जो फील्ड था ये सिर्फ साइंटिस्ट लोगों के बीच में होता था, क्योंकि साइंटिस्ट लोग ऐसे ऐसा ऐसा काम करते थे और इतना पेमेंट सिर्फ बड़े बड़े साइंटिस्ट, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन साइंटिस्ट को देते थे, जहां पे mathematics और कंप्यूटर के साथ वाला ब्रेन काम करता था। और आम दुनिया में इसका बहुत ज्यादा एप्लीकेशन नहीं था, लेकिन आज की डेट में आम दुनिया में इसका एप्लीकेशन है। कैसे? कुछ एग्जाम्पल्स दिखा रहा हूं आपको। जैसे एग्जाम के एग्जाम्पल के तौर पे गेम थ्योरी स्पेशलिस्ट, तो पूछोगे क्या होता है, बताते हैं। रिसर्चर्स स्टॉक मार्केट में, रिस्क एनालिस्ट में, इंडस्ट्रीज में। अब समझो इस बात को, एक एक करके एक आध दो एग्जाम्पल देता हूं। आप में से कितने लोगों ने ड्रीम इलेवन और एमपीएल, एमपीएल क्या है, मोबाइल प्रीमियर लीग, और ऐसे ऐसे रमी सर्कल, ऐसे ऐसे वेबसाइट्स का नाम सुना है? सुना है क्या? इन वेबसाइट्स पे क्या होता है? इन वेबसाइट्स पे लोग जाते हैं, खेलते हैं और खेल के पैसा कमाते हैं। इनफैक्ट इसी आइडिया पे आज के डेट में ऐसे बहुत सारे और दूसरे वेबसाइट्स, दूसरे गेमिंग एप्लीकेशंस बन गए हैं, जहां पे बच्चा गेम खेल खेल के पैसा कमाता है। बच्चा क्या मतलब, कोई भी इंसान गेम खेल के क्या पैसा कमा सकता है। अब गेम खेलना किसको नहीं पसंद है? सबको पसंद है, क्योंकि आज के डेट में यार लोगों के पास काम ही तो नहीं है, सबसे ज्यादा खाली तो वही बैठे हैं, तो उनको लगता है कि मेरा इंटरेस्ट भी है, मजा भी आता है गेम खेलने में, बैठे बैठे मैं पैसा कमा लूंगा। अब ये उनको फील होता है, ठीक। अब होता क्या है कि ये जो ड्रीम इलेवन और ये जो सारे के सारे गेमिंग प्लेटफॉर्म्स हैं, ये लोग करते क्या है, यूजर के इसी बात का थोड़ा फायदा उठा लेते हैं। कैसे? अब मान लो उनके पास एक हजार लोग आए, ठीक है, उन्होंने बोला कि हम तुम सबको गेम खिलवाएंगे और गेम खिला के पैसा जितवाएंगे। अब लेकिन बस कंडीशन क्या है, पहला तो इन एक हजार लोगों को तुमको अगर मुझ पे मेरे साथ गेम खेलना है तो तुमको कुछ पैसा देना होगा, नॉमिनल सा फीस लेते हैं। तो नॉमिनल सा फीस मान लो उन्होंने कहा फाइव हंड्रेड पर मंथ, तो उन्होंने लोगों ने बोला अरे आप पांच सौ रुपए पर मंथ कुछ नहीं होता, तुम पैसा दोगे ना हमको? बोले हाँ देंगे। तो उन्होंने बोला ठीक है हम पांच सौ रुपए पर मंथ देंगे, लेकिन कितना पैसा दोगे? तो इन्होंने बोला कि अगर तुम जीत गए तो हमने हमने तीन प्राइजेस रखे हैं, ठीक है। एक बंदे को हम देंगे थर्ड प्राइज पे टेन थाउजेंड रुपीज देंगे, सेकेंड प्राइज पे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज देंगे और फर्स्ट प्राइज पे एक लाख रुपए देंगे। तो लोगों ने बोला अरे वाह, पांच सौ रुपए लगा के हम दस हजार रुपए कमा सकते हैं। इन्होंने बोला हाँ कमा सकते हो। इन्होंने बोला वेरी गुड। तो पांच सौ लोगों ने हजार मतलब सॉरी हजार लोगों ने पांच पांच सौ रुपए दे दिए, क्लियर। इनके पास आया पांच लाख रुपए और इस पांच लाख रुपए में इनको प्राइस देना पड़ा एक लाख पचास हजार और दस हजार, one lakh sixty thousand, one point six lakh या वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। बचा हुआ कुछ ऑपरेशन कॉस्ट, ये वो फलाना ढिमकाना और बाकी का प्रॉफिट। अब मुद्दा क्या है कि भाई इस अब तो फिर गेम में क्या ये लॉटरी है, क्योंकि ऐसा तो सिस्टम लॉटरी का होता है। तो इन्होंने बोला नहीं, लॉटरी तो पहले चल चुका है, अब आज अगर लोगों के बीच में हम लॉटरी लेकर आएंगे तो बच्चा नहीं मानेगा, मतलब इंसान नहीं मानेगा उस चीज को। तो इन्होंने बोला नया तरीका है। इन्होंने क्या बोला, यार तुम हजार लोग ना गेम खेलो और गेम खेल खेल के खेल खेल के पॉइंट्स कमाओ, और उस पॉइंट कमा कमा के जितने इंसान इतने पॉइंट तक पहुंच जाएंगे हम उसको प्राइज दे देंगे। तो लोगों ने बोला अच्छा, अरे गेम का पॉइंट से होगा, अरे हाँ हम तो बहुत अच्छा गेम खेलते हैं, हम तो सारे पॉइंट पार कर लेंगे, हम तो सारे पॉइंट मिल जाएंगे, सारे लेवल पार कर लेंगे, मैंने पार किया है, ऐसा बोला लोगों ने। लेकिन यहां पे गेम थ्योरी आया और गेम थ्योरी ने क्या किया, गेम थ्योरी ने ऐसे कोड्स लिखे कि बंदा जैसे जैसे आगे बढ़ते जाए उसका डिफिकल्टी लेवल गेम में कुछ इस तरीके से बढ़ जाए कि उस डिफिकल्टी लेवल को पार करने वाले सिर्फ तीन लोग बने। ये गेम थ्योरी वालों ने Mathematics लगा के कर दिया। अब ऑब्वियसली मैं और तुम जब बात कर रहे हैं तो हम लोग इस चीज को शायद उतना सरल तरीके से समझ ना पा रहे हो, लेकिन कोडिंग से यह करना मुमकिन है। और मुमकिन है ये बात इस बात से भी प्रमाणित होता है कि आज के डेट में ऐसे ऐसे भर गए हैं वेबसाइट्स और platforms, rummy circle, dream eleven, MPL, ये वो फलाना ढिमकाना, पता नहीं कितने सारे, और वो सब जगहों पे यही चीज चल रहा है। आप आइए, पैसा दीजिए, गेम खेलिए, जीतने का मौका है। आप एक लाख रुपए तो दस लाख रुपए तो पता नहीं कितना कितना रुपए आप कमा सकते हैं। लोग सारे लोग जा रहे हैं, सबका पैसा वहां लग रहा है, कंपनियों को बहुत मुनाफा हो रहा है, मुनाफा हो रहा है, उसमें तो दो चार लोगों को पैसे मिलते भी हैं, लेकिन ये सारा मुनाफा प्लान्ड है बेटा, ये बाई लक नहीं चल रहा। और यही प्लानिंग कौन करता है? Game theory specialist. अब सोच के देखो, जब तुम इन नंबर्स में जीरो बढ़ाने लगोगे, मान के देखो मैंने यहां सिर्फ एक हजार लोगों का एग्जाम्पल लिया, अगर ये एक लाख लोग हो जाएं तो, 500 की जगह अगर वो 5000 रुपए लेने लगे तो, तो ये टोटल तीन जीरो बढ़ जाएगा आपका, और तीन जीरो बढ़ जाएगा मतलब पहले जो 5 लाख रुपए था अब वो 50 करोड़ रुपए होगा। Can you just imagine that? कितना मैसिव नंबर है। एक लाख कोई बड़ी चीज नहीं है। भारत में 148 करोड़ की आबादी है, 148 करोड़, जिसमें 60% जनता, एक पिछला डेटा आया था रंगाराजन कमेटी का जिसमें 60% डेटा इंडिया में पॉवर्टी लाइन के नीचे रहता है। अगर मैं 60% ना भी मानूं, करंट डेटा 40% को मानूं, बेटा 40% बिलो पॉवर्टी लाइन, समझ पा रहे हो तुम? छप्पन करोड़ लोग 148 करोड़ में, नहीं हाँ 148 करोड़ में छप्पन crore, 56 crore people are living below poverty line. इसका मतलब क्या होता है? खाली बैठे हैं वो लोग। अरे उसमें से अगर एक परसेंट को मैं उठा लूं, वन परसेंट, तो 56 लाख पीपल होते हैं। मैंने तो एक लाख उठाया, सिर्फ एक लाख उठाया। अगर यहाँ पे छप्पन लाख डाल दोगे तुम और पांच सौ रुपए से भी मल्टीप्लाई कर दोगे ना, बूमिंग नंबर्स आएंगे, बूमिंग। और यही बूमिंग रेवेन्यू कमा रही है ये गेम की कंपनियां। और यहां पे जरूरत पड़ती है गेम थ्योरी स्पेशलिस्ट की, जो गेम थ्योरी के ऐसे कोड्स लिख सके जिस कोड के तहत सिर्फ और सिर्फ मुनाफा गेम की कंपनियों को होगा, जो उनको खेल रहे हैं उनका सिर्फ पैसा जाने वाला है, आने वाला कुछ नहीं। समझ रहे हो? तो अब तुम समझ पाए होगे कि कोड लिखना, Mathematics जानना कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, कितना इंटीग्रल हो जाता है। इससे लोगों को पता भी नहीं चलेगा और क्या क्या हो सकता है। दूसरा एक एग्जांपल देता हूं स्टॉक मार्केट का। स्टॉक मार्केट में तुमको एक सिंपल सा, बहुत पहले मैं शायद एग्जांपल दिया था, I don't know, एक और एग्जांपल देता हूं। स्टॉक मार्केट में एक बड़ी अच्छी चीज होती है, क्या? मान लो कोई स्टॉक है, से फॉर एग्जांपल टाटा, मैंने ये पहले भी एक, एक बार एक बार एग्जांपल दिया है। ये टाटा का स्टॉक से फॉर एग्जांपल दो सौ रुपए का चल रहा है। अब अगर दो सौ रुपए का चल रहा है और तुमको अगर किसी तरीके से पता चल जाए कि भैया ये दो सौ से दो सौ दो सौ पांच होने वाला है, तो देखा जाए तो सिर्फ पांच रुपए का मुनाफा है। लेकिन अगर तुमको पता चल जाए तो तुम इससे करोड़पति बन सकते हो। कैसे? दिमाग लगाते दे, देखो बताते हैं कैसे होता क्या है। दो सौ रुपए का स्टॉक है तुम्हारे पास, मैं मानता हूं कि शायद बीस हजार रुपए रहे होंगे, ट्वेंटी थाउजेंड, तो तुमने ट्वेंटी थाउजेंड लगाया। अब तुम्हें पता है जितनी भी स्टॉक ट्रेडिंग कंपनियां होती हैं उसमें से मेजोरिटी कंपनियां क्या करती हैं, बोलती हैं कि आप जितना पैसा लाए हैं उसका दस गुना हम आपको खरीदने देंगे। तो अगर आपके पास बीस हजार रुपए है तो हम आपको इसका इसका दस गुना मतलब इंटू टेन, दो लाख रुपए का, दो लाख रुपए का स्टॉक खरीदने देंगे। तो वाह भाई वाह, अब दो लाख रुपए का स्टॉक खरीदने देंगे तो दो लाख रुपए हुआ और दो सौ पांच में आप बेचोगे, तो जब आप दो सौ पांच में बेचोगे दो लाख two zero five triple zero, two zero five triple zero ये हो गया। अब ध्यान से देखो बेटा, एक मिनट, दो लाख कितना शेयर हुआ यार, दो सौ, दो लाख हजार शेयर हुआ ना, तो हजार शेयर, हाँ हजार। तो इसका मतलब आपका जो पहले मुनाफा सिर्फ पांच रुपए का था वो अब पांच हजार रुपए का हो गया। अब ये तो एक सिंपल सी गणित तुमने समझी। अब मान के समझो कि ऐसे ऐसे इंडिया में तुमको पता होना चाहिए कुछ भी कम तो दो हजार नहीं छह हजार, दो हजार से ज्यादा स्टॉक्स लिस्टेड है, more than two thousand stocks are listed in India like this, more than two thousand.
अब वो हजार स्टॉक हर रोज या तो गिरता है या तो उठता है। जब गिरता है तो भी इंसान पैसा कमा सकता है। कैसे? अब यही सेम चीज लगा दो, मान लो दो सौ रुपए पे स्टॉक है, तुमको पता है कि 195 पे जाने वाला है, तुमको पता है कि 195 पे जाने वाला है, तो तुम क्या करोगे? वेट करोगे, ठीक है। अब 195 पे जैसे ही आया तुमने इसको खरीद लिया, क्योंकि ये नीचे गिर गया है, तो नीचे गिर गया वापस उठेगा ही उठेगा। तुमने 195 पे खरीद लिया, जैसे ही 200 पे गया तुमने बेच दिया, पांच रुपए का मुनाफा। अब ये वाली चीज तुमको अगर पता चल जाए तो भाई समझो तुम तो भगवान हो जाओगे, क्योंकि यहां पे स्टॉक मार्केट में तो रियल पैसा होता है। अब ये पता कैसे चलेगा? अरे रुको, अरे रुको, ये पता चलता है कैसे? रिस्क एनालिस्ट एंड कहां गया, अरे पीछे गया, रि, आ, ये रिस्क एनालिस्ट नहीं, स्टॉक मार्केट का जो रिस्क, स्टॉक मार्केट में एक रिस्क एनालिस्ट होता है और स्टॉक मार्केट में ऐसा बंदा होता है जो पिछले कई सालों का डेटा रीड करता है। तुमको पता होना चाहिए स्टॉक मार्केट हमारे इंडिया में 1970 के आसपास से है, करीबन 50-60 साल हो गए हैं इस स्टॉक मार्केट के। 50 साल से पुराना है स्टॉक मार्केट, तो 50 साल का डेटा है हमारे पास। 50 इयर्स का डेटा अगर किसी सिस्टम में डाल दो और अगर एक इंजीनियर को पता है कि उस डेटा को कैसे पढ़ना है, भाई वो गदर मचा सकता है, वो गदर मचा सकता है और लोग मचाते हैं। तुम्हें पता है अगर ऐसे आम इंसान बैठे स्टॉक खरीदने और बेचने तो बहुत टाइम लगेगा, एक बार क्लिक करेगा सेल के लिए, एक बार क्लिक करेगा बाई के लिए। इसके लिए कंप्यूटर इंजीनियर्स ने क्या किया पता है? एक कोड बना दिया है। कोड कैसे बना दिया? उन्होंने बना दिया कि ऑटोमेटिकली जब कोई भी स्टॉक का कोई प्राइस इतने पे जाएगा, परचेज हो जाएगा, ऊपर आएगा, सेल हो जाएगा। इस प्राइस पे बैठा है, जैसे ही इस प्राइस से अगर उस कंप्यूटर को समझ में आ गया कि ऊपर जाने वाला है, अपने आप बाई हो जाएगा, ऊपर गया सेल हो जाएगा। और ये सारी चीजें कंप्यूटर अपने आप कर लेता है बैक बैक एंड में। कैसे कर लेता है? क्योंकि उसके पास 50 इयर्स का डेटा है। अब सोच के देखो, एक इंसानी दिमाग एक मिनट में मैक्स टू मैक्स दो या तीन बार खरीद बेच सकता है, लेकिन एक कंप्यूटर एक मिनट में एक हजार नहीं दस हजार बार खरीद या बेच सकता है। तो तुमको मैसिव पावर समझ में आ रहा है बेटा? ये पावर है कंप्यूटर इंजीनियरिंग को Mathematics से जब मिला देते हैं। और यहां पे लेट मी टेल यू, बहुत गिने चुने लोग हैं, एकदम चुनिंदा उंगलियों पे गिन सकते हो इतने ही लोग हैं जो Mathematics और कंप्यूटर को अच्छे से समझते हैं। And believe me, mind my words, they are not करोड़पतिस बेटा, दे आर मिनिमम अरबपतिस। मिनिमम अरबपति लोग हैं वो लोग। करोड़पति तो बहुत छोटी सी चीज। इतना पैसा है, इतना नॉलेज है, इतना डेप्थ है इस पर्टिकुलर एक field, mathematics with computer engineering. That is why this is one of the my one of my most favourite. ठीक है, तो ये पहली चीज है। स्टार मतलब एवरेज सैलरी, इंडिया की एवरेज सैलरी मैंने उठाई है, मैंने तो वर्ल्ड का पकड़ा भी नहीं है, इंडिया में फिर भी अभी बहुत स्कोप कम है, बट इंडिया का एवरेज सैलरी पूरे देश को मिला दे तो दस लाख रुपए सैलरी है सिर्फ, जो नौकरी करते हैं। और ये एवरेज स्टार्टिंग सैलरी बता रहा हूँ। स्टार्टिंग क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि स्टार्टिंग में ना, अब जैसे मैंने जितनी चीज बताई, बच्चा पढ़कर तो आता है बट उसको रियल लाइफ में अप्लाई करने में तो वक्त लगता है ना, तो स्टार्टिंग में तो कोई ज्यादा पैसा देता नहीं, बट फिर भी इन लोगों को स्टार्टिंग से ही दस लाख रुपए मिलना शुरू होता है।
और ये सिर्फ ये आईआईटीज का डेटा नहीं है, ये सारे all over India normal colleges, local colleges, ये वो फलाना ढिमकाना, जिसने खुद से पढ़ाई की उसका भी मिला के, समझ रहे हो। अब थोड़ा अगर सिर्फ इसका iit का मैं डेटा बताऊं ना कि सिर्फ iit iit से इसका एवरेज पैकेज क्या जाता है, तो अराउंड एवरेज पैकेज 25 लाख के आसपास का जाता है अराउंड। इतना ज्यादा मैसिव डिफरेंस है सिर्फ iit iit NIT NIT का बताऊं तो, समझ रहे हो। तो this is the level of quality of this engineering branch.